दोस्तों, आज की रेसिपी है कच्चे नारियल को उबलते हुए दूध में डालो और फिर बना लो एकदम नई रेसिपी, जो कि बहुत टेस्टी बनती है, बहुत कम सामानों से बनके तैयार हो जाती है, जिसको आप व्रत में भी खा सकते हैं और बिना व्रत के भी खा सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो देखिए, हमने ले लिया है कच्चा नारियल दोस्तों। ये देखिए, हमने इसका छिलका नहीं निकाला है, हमने ऐसे बस पीसेस में कट कर लिए हैं और इसको बढ़िया से धुल लिया है, साफ कर लिया है दोस्तों। हमने आधी कटोरी नारियल लिया है, कच्चे नारियल है। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने ले लिया है दोस्तों, देखिए कढ़ाई। अब इसके अंदर डाल देंगे छोटा ग्लास दूध। ये पका हुआ दूध है दोस्तों, मलाई वाला। देखिए जो चाय वाला ग्लास आता है ना, मैंने उसी ग्लास से दूध लिया है, ज़्यादा दूध की हमें ज़रूरत नहीं है। तो दूध हमने डाल दिया है कढ़ाई में दोस्तों। गैस को ऑन कर देंगे और दूध में एक उबाल आने तक हम वेट करेंगे, जब तक कि दूध में अच्छे से उबाल ना आ जाए तब तक आप चाहे इसे चलाते रहिए, चाहे इसको छोड़ दीजिए दूध में, जब तक कि दूध उबाल उबाल ना आ जाए दूध में। तो ये देखिए दोस्तों, दूध में उबाल आने लगा है, देख सकते हैं आप लोग साइड से भी कितना बढ़िया बबल्स आ रहे हैं और दूध में आ गया है उबाल। जब ऐसे दूध उबलने लगे दोस्तों तो एक मिनट के लिए दूध को उबाल लेना है, ज़्यादा हमें नहीं उबालना है क्योंकि दूध हमारा पका हुआ है पहले से ही। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे कच्चे नारियल। तो हमने जो कच्चे नारियल लिए थे हम सारा डाल देंगे दूध में, उबलते हुए दूध में, और बढ़िया से इसको पाँच मिनट के लिए इसी तरीके से पकाएंगे स्लो गैस पे दोस्तों। ये देखिए धीरे धीरे हम नारियल को पकाएंगे ताकि दूध जो है ना नारियल के अंदर बहुत ही बढ़िया से चले जाएंगे और नारियल भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, जिससे हमारी रेसिपी बहुत ही अच्छी बनने वाली है दोस्तों। बहुत टेस्टी बनती है इसकी बर्फ़ी, जो कि आप व्रत में भी खाएंगे और ऐसे भी बना के खाएं, त्यौहार पे भी बहुत अच्छी आती है। और उसकी खास बात यह है दोस्तों कि बहुत कम सामानों से बन जाती है, बिना कोई झंझट से दस मिनट में हमारी रेसिपी बनके तैयार हो जाती है। तो देखिए दोस्तों, हमने पाँच मिनट पका लिया है बढ़िया से नारियल को। देख सकते हैं दूध में बढ़िया से नारियल मिक्स हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, गैस को बंद कर देंगे और इनको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब इसका हमें दोस्तों मिक्सर जार में डालेंगे और बढ़िया से इसका पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए इसको डाल लेते हैं जार के अंदर। ये देखिए इस तरीके से हल्का सा गर्म ही है अभी, देखिए हम इसको ठंडा कर लेंगे, उसके बाद ही इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखिए इसको फ्लेवर के लिए दोस्तों आप इसमें इलायची पाउडर डाल सकते हैं या कुछ भी ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। तो हम इसमें थोड़ा एक या दो इलायची डाल देंगे हरी वाली, इससे बढ़िया फ्लेवर आता है दोस्तों, खुशबू बहुत ही सुंदर आती है। बाकी हम कोई भी ड्राई फ्रूट का भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। तो चलिए इसको हम बढ़िया से ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट में जरूर बताइएगा कैसी लगी आज की हमारी रेसिपी। तो ये देखिए दोस्तों, हमने बढ़िया से इसका पेस्ट बना लिया है नारियल का।
दूध का। ये देखिए बढ़िया से दूध में हमने बहुत ही बढ़िया से एकदम फाइन इसका पेस्ट बनके तैयार हो गया, देख सकते हैं आप लोग। इसी तरीके से हमें बना के रख लेना है इसको। तो हमने इसका छिलका नहीं निकाला था दोस्तों, इसलिए इसमें देखिए ब्राउन ब्राउन से उसका छिलका दिख रहा है। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ फिर से दोस्तों। हमने ले लिया है एक पैन, देखिए उसमें डाल देंगे हम आधी छोटी कटोरी चीनी। हमें ज़्यादा चीनी की जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि हमारी रेसिपी बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएगी, नारियल भी मीठा रहता है, इसलिए हमने छोटा कटोरी लिया है चीनी और उसको बढ़िया से घुला लेंगे, मेल्ट कर लेंगे दोस्तों इसी तरीके से। पहले इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, ना पानी ना दूध, हमें कुछ भी नहीं डालना है। इसी तरीके से गैस पे छोड़ देना है। तो देखिए चीनी धीरे धीरे से मेल्ट होने लगी है, देख सकते हैं आप लोग। ऐसे धीरे धीरे से चीनी हमारी मेल्ट होगी, बढ़िया सा कलर आएगा दोस्तों अगर आप इस तरीके से इसको मेल्ट करेंगे तो। ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया से हमारी चीनी मेल्ट हो गई है, कलर देखिए कितना बढ़िया आया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच के करीब पानी दोस्तों, ताकि ये बढ़िया से जले ना और अच्छा से इसका चाशनी जैसे बनके तैयार हो जाए। देखिए इसी तरीके से हमें बना लेना है। तो देखिए हम इसमें कोई कलर भी नहीं डालेंगे, बहुत ही अच्छा कलर आएगा हमारी मिठाई में दोस्तों। तो देखिए बढ़िया से चीनी मेल्ट हो गई है, कलर भी बढ़िया आ गया है दोस्तों। तो हमें बस इसी तरीके से चाहिए था। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसको रख देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। तो दोस्तों आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा, जिससे हम आपका thank you बोल सके। तो ये देखिए दोस्तों, चलिए इसको रख देते हैं साइड में और हम ले लेंगे फिर से उसी कढ़ाई को दोस्तों, उसमें डाल देंगे आधा चम्मच घी। घी की जरूरत भी हमें ज़्यादा नहीं है दोस्तों। देखिए हमने सिर्फ आधा चम्मच ही घी डाला है और घी जब हमारा गर्म हो जाए तब इसमें हम डाल देंगे सिंघाड़े का आटा। जी हाँ दोस्तों, आप इसकी जगह गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए हमने सिंघाड़े का आटा का इस्तेमाल किया है इसमें। इससे बहुत ही अच्छी रेसिपी बनती है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखिए इसको बढ़िया से हम भून लेंगे दो मिनट के लिए, ताकि घी में सिंघाड़े का आटा अच्छे से भुन जाए। देखिए जब तक इसका कलर ऐसे ब्राउन ना आ जाए तब तक हम इसको भूनते रहेंगे दोस्तों। खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है और ये रेसिपी बहुत टेस्टी बनती है दोस्तों, एक बार जरूर बनाइएगा। तो ये देखिए बढ़िया से हमने भून लिया है। अब जब हमारे सिंघाड़े का आटा भुन जाए दोस्तों, तब इसके अंदर हम डाल देंगे जो हमने नारियल और दूध का पेस्ट बना के रखा था। ये देखिए तो हम सारा पेस्ट को डाल देंगे इसी समय आटे के अंदर, ये देखिए इस तरीके से। और फिर बढ़िया से इसको जल्दी से हम मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े दोस्तों। बढ़िया से तेजी तेजी से हम चलाते हुए सारा पेस्ट को मिक्स कर लेंगे आटे के अंदर। तो ये देखिए व्रत में भी खा सकते हैं दोस्तों, आप बिना व्रत के भी खा सकते हैं। दिवाली आ रहा है, आप उस पर बनाइएगा, मिठाई बहुत ही अच्छी आएगी दोस्तों। तो देखिए बढ़िया से इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से चलाते हुए। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो देखिए बढ़िया से मिक्स हो गया है दोस्तों। तो अब इसमें हम जो चीनी को मेल्ट करके रखे थे ना दोस्तों, इसको हम डाल देंगे इसके अंदर। ये देखिए इससे क्या होगा ना दोस्तों, बहुत ही अच्छा कलर आएगा मिठाई में, बिना कोई कलर पाउडर डाले हुए भी हमारी बहुत ही अच्छी मिठाई बनके तैयार हो गई। देखिए तो हम इसी तरीके से सारे चीनी को डाल देंगे इसके अंदर जो मेल्ट करके रखे थे। उसके बाद इसको मिक्स करेंगे बढ़िया से। तो हमें इसको मिक्स करते हुए पकाना है दोस्तों दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से, जब तक ये बढ़िया से सूख ना जाए, ड्राई ना हो जाए, तब तक हमें इसे चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है दोस्तों। चलाते हुए ही हम इसको पका लेंगे बढ़िया से। ये देखिए बहुत जल्दी ये ड्राई हो जाता है दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और जितना आप इसको भूनते जाएंगे ना, इसी तरीके से इसका कलर हल्का हल्का चेंज होता जाएगा, बहुत ही बढ़िया सा कलर आ जाएगा दोस्तों। तो ये देखिए कितना बढ़िया से कलर भी चेंज हो रहा है, आप देख सकते हो ये थिक भी हो गया। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है दोस्तों। तो भूनते हुए हमें हो गया है तीन से चार मिनट और ये बढ़िया से ड्राई हो गया है। देखिए बस इसी तरीके से हमें कर लेना है, ज़्यादा इसको ड्राई भी नहीं करना है दोस्तों। बस बहुत ही बढ़िया से बन के तैयार हो गया है। देखिए हमारी बर्फ़ी बनने के लिए तो गैस को बंद कर देंगे। और देखिए ऐसा हमने ले लिया है एक बर्तन दोस्तों, इसी में हम बर्फ़ी को अपने सेट करेंगे। हमने ज़्यादा बर्फ़ी नहीं बनाया है, बहुत ही कम बनाया है दोस्तों। ये देखिए इस तरीके से तो हम इसी में सेट कर लेंगे। आप चाहे तो कोई प्लेट में भी सेट कर सकते हैं या कोई डब्बे में, जिसमें चाहे उसमें आप सेट कर सकते हैं, बहुत ही आराम से हो जाता है। तो ये देखिए इसी तरीके से हमने बढ़िया से बर्फ़ी का सेट कर दिया है। अब इसको हम रख देंगे आधा घंटे के लिए दोस्तों, ताकि बढ़िया से हमारी बर्फ़ी सेट हो जाए। अगर आप चाहे कि जल्दी सेट हो जाए तो आप पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे, तब भी बहुत ही बढ़िया से सेट हो जाएगा। तो चलिए रखते हैं इसको आधे घंटे के लिए। तो ये देखिए दोस्तों, हमने आधे घंटे के लिए रख दिया था, बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है, देख सकते हैं। अब इसको निकालेंगे एक प्लेट में। इसको निकालना भी बहुत आसान है दोस्तों, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। ये देखिए और कलर भी कितना बढ़िया आया बर्फी का हमारे। अब इसको हम अपने इच्छा अनुसार आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए हम इसको कट कर लेते हैं। हम इसको स्क्वायर में कट करेंगे पीसेस में। ये देखिए इस तरीके से कितने आसानी से कट भी रहा है, बहुत सॉफ्ट बर्फी बनके तैयार हुई है दोस्तों। एक बार आपने इस मिठाई को बना लिया ना तो अब बार बार बनाने का मन करेगा और आप इसको बना के एक से दो हफ्ते तक आराम से खा सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। ये देखिए हमारी बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। इसी तरीके से बनाएंगे। थोड़ा सा इसमें हम बादाम ऊपर से लगा देंगे कट करके दोस्तों पीसेस में, ताकि हमारी बर्फ़ी और भी ज़्यादा सुंदर लगे देखने में। और ये देखिए झटपट से बनके हमारी बर्फ़ी नारियल से बनके तैयार हो गई है, जो कि खाने में जितनी टेस्टी है बनाने में उतना ही आसान है। आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट बनी है, देखिए मुंह में जाते ही घुल जाएगी। तो दोस्तों ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए चैनल पर जाइए, बहुत सारी वीडियो है। अगर वीडियो को पसंद आता है आपको तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।